जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से एक नए वीडियो में। मैं शिवम, आप देखना शुरू कर चुके हैं windows classes. कैसे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मॉडल पेपर। जो मॉडल पेपर का सीरीज चल रहा है दोस्तों, आज उसका छठवां भाग है। इसका पहले का भाग आपने नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक ऊपर आई बटन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप सभी वीडियो एक साथ देख सकते हैं। आप लोगों के लिए एक ऑफर है दोस्तों, 25 सितंबर का आप लोगों का जो एग्जाम है अब कुछ ही दिन बचा हुआ है। कम समय में आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। उसके लिए windows classes की तरफ से एक स्पेशल ई बुक लॉन्च किया गया है 3000 एम सी क्यूज़ का। इसे आप डाउनलोड करके अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। समय अब आपके पास बिल्कुल नहीं है, इसे आप पढ़ के अच्छे से तैयारी करके सिलेक्शन ले सकते हैं। कम समय में अगर आपको अधिक पढ़ना है तो इस ई बुक से आप पढ़ाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ई बुक है दोस्तों, आप लोगों के लिए डिजाइन किया गया है। कौन-कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन हैं यहाँ पे आप लोग इंडेक्स से देख सकते हैं, यहाँ पे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों मैंने कस्टमर केयर का नंबर और ईमेल आईडी दे दिया है। कोई भी इंक्वायरी है या डाउनलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी आपके पास ऑफर है दोस्तों, अगर अभी आप डाउनलोड करते हैं तो सिर्फ आपको उनचालीस रुपये पे करना पड़ेगा, दो सौ रुपये पे नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, उनचालीस रुपये पे करके दोस्तों आप अपने सरकारी नौकरी के रास्ते को आसान कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने के लिए दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पे लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अधिक जानकारी के लिए आप कस्टमर केयर नंबर पे कॉल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
क्वेश्चन देखिए, हाल ही में भारत और किस देश के बीच बीसवां द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास वरुण 2022 शुरू हुआ? कौन से देश के बीच में हुआ है दोस्तों? फटाफट अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, फ्रांस। इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे फ्रांस नाम आया है तो आपको याद रखना है, फ्रांस की राजधानी पूछा जाता है तो कौन से है दोस्तों? पेरिस। ठीक है दोस्तों, पेरिस आप सभी लोग जानते हैं जहाँ पे एफिल टावर है। ठीक है, अगर राष्ट्रपति के बारे में पूछा जाता है तो आपको नाम याद रखना है इमैनुअल मैक्रो। ठीक है, राजधानी कौन सा है? पेरिस, और राष्ट्रपति कौन सा है? इमैनुअल मैक्रो। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में प्रमोद सावंत ने लगातार दूसरी बार गोवा के मुख्यमंत्री पद की शपथ किस दिन को ली? कौन से दिन है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, 28 मार्च है, 29 मार्च है, 30 मार्च है या फिर 31 मार्च है। जल्दी से अपना आंसर दीजिए। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, 28 मार्च। यहाँ पे आप नाम देखिए दोस्तों, प्रमोद सावंत। ठीक है, ये दो बार हो चुके हैं मुख्यमंत्री। अगर पार्टी पूछा जाता है तो आपको याद रखना है दोस्तों बीजेपी। ठीक है, भारतीय जनता पार्टी। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस गेंदबाज ने हाल ही में आईपीएल के इतिहास में सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड बना दिया है? किनके द्वारा यह उपलब्धि हासिल की गई है दोस्तों? यहाँ पे नाम दिए हुए हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आईपीएल से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, ड्रेन ब्रावो। कौन से टीम से खेलते हैं? सीएसके, चेन्नई सुपर किंग। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे दोस्तों, यहाँ पे सीक्वेंस को चेंज नहीं किया गया है, मैंने नाम को चेंज किया है। ठीक है, ए है, ए है, बी है और ये सी है और ये डी है। ठीक है, यहाँ पे चेंज करना भूल गया है। ठीक है, तो आपको याद रखना है दोस्तों, ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, ड्रेन ब्रावो सीएसके के तरफ से खेलते हैं। अगर इंटरनेशनल में बोला जाए तो वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए चौथे नंबर का, जल शक्ति अभियान कैच the rain campaign 2022 का शुभारंभ निम्न में से किसने किया? किसके द्वारा किया गया है दोस्तों? यहाँ पे नाम दिए हुए हैं, ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, जल्दी से अपना आंसर दीजिए। समय अगर कम लगेगा तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड हेल्थ डे हर वर्ष किस दिन मनाया जाता है? कौन से दिन मनाया जाता है दोस्तों? जल्दी से अपना आंसर दीजिए। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, सेवन अप्रैल। अभी जस्ट हमने सेवन अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया है। ठीक है, दिवस से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, दिवस से संबंधित हम सेपरेट वीडियो अपलोड कर देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत और निम्न में से किस देश के बीच हाल ही में एक आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर हुआ है? एमयू साइन किया जाता है। ठीक है दोस्तों, कौन से देश के बीच हुआ है ये आपको बताना है। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, फ्रांस है, जापान है, अमेरिका है या फिर ऑस्ट्रेलिया है। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, ऑस्ट्रेलिया। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया आया है तो ऑस्ट्रेलिया का राजधानी पूछा जाता है तो कौन सा हो जाएगा? कैनबरा। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे राष्ट्रपति नहीं होता है, प्रधानमंत्री के बारे में पूछा जाता है। प्रधानमंत्री कौन है दोस्तों? Scott Morrison. क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए,
छत्तीसगढ़ सरकार ने अहिंसा और गौ रक्षा के लिए कौन सा सम्मान स्थापित किया है? गुरु घासीदास सम्मान है, यति यतनलाल सम्मान है, महाराजा अग्रसेन सम्मान है या फिर पंडित सुंदरलाल शर्मा सम्मान है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, यति यतनलाल सम्मान। अगला क्वेश्चन देखिए, इस राज्य का देहरौरी व्यंजन किस अनाज से बनाए जाते हैं? कौन से अनाज से बनाए जाते हैं दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, चावल। देखिए दोस्तों, आपको याद रखना है, कभी-कभी स्वाद भी पूछा जा सकता है, तो स्वाद आपको याद रखना है मीठा। ठीक है दोस्तों, मीठा होता है स्वाद और इसे देसी रसगुल्ला भी कहा जाता है। ठीक है, देहरौरी व्यंजन चावल के आटे से बनाया जाता है, स्वाद मीठा होता है और इसे देसी रसगुल्ला कहा जाता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है कि जिसने इस क्षेत्र में सबसे पहले बस्तर दशहरा का त्यौहार शुरू किया था? किसके द्वारा शुरू किया गया था दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें।
जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, महाराजा पुरुषोत्तम देव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी नदी छत्तीसगढ़ से प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियों में से एक है? कौन सी नदी है दोस्तों? यहाँ पे नदियों के नाम दिए हुए हैं। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, हसदेव नदी। हसदेव नदी यहाँ पे मैंने क्यों लिया है? यहाँ पे महानदी भी ले सकता था, शिवनाथ नदी भी ले सकता था, बट ऑप्शन में मैंने हसदेव नदी इसलिए लिया है कि आपको याद रखना है दोस्तों, हसदेव जंगल से संबंधित बहुत सारे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन से दो राज्य छत्तीसगढ़ की पश्चिम सीमा से लगे हैं? भूगोल का क्वेश्चन है दोस्तों, जल्द ही आप लोग को भूगोल का वीडियो मिल जाएगा। अगर आपको छत्तीसगढ़ का भौगोलिक पता है तो आप भूगोल का 20% क्वेश्चन को आसानी से हल कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, महाराष्ट्र एवं मध्य प्रदेश। ठीक है दोस्तों, किसी भी क्वेश्चन को आपको भौगोलिक दृष्टिकोण से याद होना चाहिए। अगले क्वेश्चन की तरफ देखिए,
देश में लघु वनोपज की खरीदी में छत्तीसगढ़ का क्या स्थान रहा है? पूरे देश में पूछा गया है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, पहला। लगातार दो बार हो गया है पहला आते हुए। अगर प्रीवियस ईयर के बारे में पूछा जाता है तो आपको याद होना चाहिए उस बार भी पहला आया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन,
भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? जनजाति से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, गोंड। गोंड जनजाति दोस्तों छत्तीसगढ़ का भी सबसे बड़ी जनजाति है, तो ये आपको याद रखना है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? क्या नाम से जानते हैं दोस्तों? जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, संसद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, सभी वंश के संस्थापक पूछे जाते हैं, तो ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, श्रीगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एशिया तथा उत्तरी अमेरिका किसके द्वारा पृथक होते हैं? किसके द्वारा होते हैं दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, बेरिंग जल डमरू मध्य। अगला क्वेश्चन देखिए, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इससे पहले हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किया है संविधान का, तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, भाग तीन। अगर आपसे आर्टिकल पूछा जाता है तो आपको याद रखना है बारह से लेके पैंतीस तक। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है, कौन सा झील है दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें।
जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, सुपीरियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चाणक्य का अन्य नाम था, किस नाम से जाना जाता था दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, विष्णुगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्थल रूप संरचना प्रक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है, कथन किसका है? किसके द्वारा कहा गया है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, डब्ल्यू एम डेविस। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय आयकर अधिनियम की धारा अट्ठासी में उपलब्ध आयकर छूट को समाप्त करने की सिफारिश निम्न में से किस समिति ने की है? किस समिति के द्वारा की गई है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, केलकर समिति। अगर आपसे समय पूछा जाता है तो आपको याद रखना है 2015 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए,
इक्कीसवें नंबर क्वेश्चन है, देखो दो दो मेघ बरसते हैं, मैं प्यासी की प्यासी, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, अलंकार से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, अपना राइट आंसर टिक करें। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन यूपी बीएड 2005 के एग्जाम में देखने को मिला था। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, विशेषोक्ति। इसे हम कैसे जानेंगे? देखिए, कारण का होते हुए कार्य का ना हो पाना विशेषोक्ति अलंकार कहते हैं। यहाँ पे आप लोग देखेंगे दो दो मेघ बरसते हैं और मैं प्यासी की प्यासी, यहाँ पे अधूरा आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है दोस्तों, तो इसे हम विशेषोक्ति अलंकार कहते हैं। क्लियर है? बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। नौ युवक में कौन सा समास है? ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, कर्मधारय समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं कौन सा पुरुष है? उत्तम पुरुष है, मध्य पुरुष है, अन्य पुरुष है या इनमें से कोई नहीं? तो अपना राइट आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, उत्तम पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन, जहां एक ही शब्द के अनेक अर्थ व्यक्त हो तो वह कौन सा अलंकार होता है? यूपी बीएड 2018 के एग्जाम में देखने को मिला था। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, श्लेष अलंकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी व्यक्ति या वस्तु के नाम का बोध कराने वाले शब्द कहलाते हैं।
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आप लोग को डिटेल से कमेंट बॉक्स में देना है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपका कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक खुश रहे, दूसरों को भी खुश रखें। जय हिंद।